हेलो स्टूडेंट, मैं राजेश चौहान फ्रॉम CLC. आपको मेंटल एबिलिटी के जो पेपर हुआ था STSE का, उसका सॉल्यूशन हम देखेंगे। पेपर बड़ा आसान था, आप सब लोगों ने बड़े अच्छे से पेपर करके आए होंगे। पेपर मुश्किल से 25 से 30 मिनट का था, लेकिन चलो कोई बात नहीं, हमें ज़्यादा टाइम मिला तो हमारी एक्यूरेसी और बड़ी होगी। पेपर को हम देखते हैं तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। हमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में डायग्राम दिए गए हैं और इन डायग्राम के की वैल्यूज हमें डिफाइन की गई है। हमें कुछ नहीं करना था, इस इक्वेशन को पकड़ना था कि हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो आप देख रहे हो कि एक ट्रायंगल और एक सर्कल को माइनस करना है एक रेक्टेंगल में से। तो आप जानते हो ट्रायंगल और सर्कल की अगर वैल्यू देखें तो ट्रायंगल की 14 है और सर्कल की 5 है। 14 और 5 आप बोलेंगे कि सर वैल्यू हो जाएगी 19, और इसको माइनस करना है कितने में से, 21 में से। तो 21 में से अगर आप 19 माइनस करेंगे तो आपके पास 2 आएगा। ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन 3 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। फिर आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड भी सिंपल सा क्वेश्चन था, वही सिंपल सा बेसिक मैथमेटिक्स पे है। वैल्यू हमें दे दी गई है ए डी पी, इनकी हमें वैल्यू हमें पता है जो हमें क्वेश्चन में गिवन है। और क्वेश्चन में कहा है कि आपको इनका क्या करना है, टोटल करना है। तो आप जब टोटल करेंगे तो आपको यहाँ पर एक वैल्यू मिसिंग है, इसको आप एक्स एज्यूम कर सकते हैं या कुछ भी वैल्यू एज्यूम करें और इसको सॉल्व करें तो आपको सबको इनकी वैल्यू को ऐड करेंगे तो आप बोलेंगे सर जेड की वैल्यू मेरे पास 5 है, फिर आप बोलेंगे प्लस ए की वैल्यू 3 है, प्लस पी की वैल्यू 6 है, प्लस डी की वैल्यू 4 है, प्लस एक्स आपने इसको अज्यूम कर लिया, प्लस आपके पास क्यू की वैल्यू 7 है, और इन सबको ऐड करने पर कितना आना चाहिए, 32 आना चाहिए। जब आप बोलेंगे इन सबको 7 ऐड करेंगे तो आपके पास 5 और 3 8, 8 और 6 14, 14 और 4 20, 20 और 7 27 प्लस एक्स आ गया। आप बोलेंगे सर हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, तो जब 27 आप इसमें से माइनस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा कितना, सॉरी 10 और 18 और 25, वैल्यू क्या होगी ये 25 होगी। इनको ऐड करेंगे तो 25 जब आप इसमें से माइनस करेंगे तो आपके पास आएगा 7, और आप बोलेंगे 7 हमारे पास किसकी वैल्यू है, 7 वैल्यू है हमारे पास क्यू की, तो हमारा आंसर हो जाएगा क्यू हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी सिंपल बेसिक अर्थमेटिक पे था, मैथमेटिकल ऑपरेशन पे था। साइन कन्वेंशन हमें बताया गया है कि प्लस का मतलब माइनस है, मल्टीप्लाई का मतलब डिवाइड है, डिवाइड का मतलब प्लस है। हमें इन साइंस को यहाँ पे अप्लाई करना है। तो आप बोलेंगे सर 252 प्लस मल्टीप्लाई की जगह पे आपको लगाना होगा डिवाइड, डिवाइड करेंगे 9, प्लस की जगह पे माइनस फाइव, प्लस की जगह पे माइनस थर्टी टू, और डिवाइड की जगह पे आपको लगाना होगा, डिवाइड की जगह पे है प्लस, तो आप बोलेंगे सर ये आ गया 92। इनको सॉल्व करना है तो सॉल्व करेंगे तो 9 को इससे डिवाइड करेंगे तो 25 में आप बोलेंगे 2 टाइम जाएगा, और ये आ जाएगा एट, तो आप बोलेंगे सर एट आ गया, ट्वेंटी एट माइनस इनको ऐड करेंगे थर्टी सेवन प्लस नाइन्टी टू, और इन सब दोनों को ऐड करेंगे तो बोलेंगे सर ये जीरो, ये हो गया आपके पास one twenty two minus thirty seven जाएगा तो आपके पास बचेगा answer eighty three, option three your answer. ठीक है, सिंपल क्वेश्चंस है। नंबर ऑफ ट्रायंगल्स काउंट करने हैं। नंबर ऑफ ट्रायंगल्स का सबसे बेसिक क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन में आपको कोई ट्रिक नहीं लगानी है, सिंपल डायरेक्टली आप काउंट करेंगे तो भी आप काउंट कर पाएंगे। ऑप्शंस भी आप देख रहे हो तो कोई बहुत ज्यादा ट्रायंगल नहीं है हमारे पास, तो हम इजीली इसको विद इन सेकंड हम इसमें काउंट कर सकते हैं। तो आप काउंट करने के लिए इनको नंबरिंग कर दें one two three four five and six, तो आप आपके पास ये बेसिकली दिख रहे हैं ट्रायंगल। फिर आप देखेंगे सर अगर हम दो दो को मिलाएं तो आप बोलेंगे सिक्स तो ये हो गए, प्लस इन दोनों को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल आएगा, इन दोनों को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल आएगा, इन दोनों को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल आएगा, थ्री ट्रायंगल यहाँ से आगे। फिर आप ध्यान से देखें इसको तो आप ये देख रहे होंगे कि सर यहाँ पर अगर हम देखें तो सर एक ट्रायंगल ऐसे बनेगा, एक ट्रायंगल ऐसे बनेगा। तो अगर दो ट्रायंगल ऐसे बन रहे हैं, सेम इस प्रोसेस को अगर आप यहाँ से करेंगे तो आप बोलेंगे सर दो ट्रायंगल ऐसे भी बनेंगे और सेम प्रोसेस से दो ट्रायंगल आपके पास ऐसे भी बनेंगे। तो आप बोलेंगे सर सिक्स ट्रायंगल और आ जाएंगे यहाँ पे, प्लस एक ये बड़ा वाला ट्रायंगल जो खुद था ही वो और आ जाएगा। तो जब आप इनको ऐड करेंगे तो आप बोलेंगे सर हमारे पास आंसर आएगा कितना, सिक्सटीन। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था। फिर आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर हम देख रहे हैं कि दो नंबर्स दिए हैं और इन नंबर्स को यूज करके हमें लाना है कि ये नंबर कैसे आया होगा। तो सिंपल सा आप देखते हैं कि जब मैं सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करता हूं तो ट्वेंटी फोर यानी लास्ट में फोर आता है। मैं लॉजिक लगा सकता हूं कि आप फोर्टीन को शायद सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू फोर आएगा। ऐसे सेवनटीन को जब आप एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री जीरो सिक्स आएगा और नाइनटीन को जब आप ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आना है। इस क्वेश्चन में एक्चुअल में मैं आपको बताऊं तो मल्टीप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है। आप देखेंगे जब नाइन वन से मल्टीप्लाई होगा तो नाइन आएगा, नाइन वन से मल्टीप्लाई होगा तो नाइन आएगा। तो कौन से ऑप्शन में लास्ट में आप देखिए नाइन है, तो ऑप्शन फोर में सिर्फ आपके पास नाइन है। तो आप डायरेक्ट बिना मल्टीप्लीकेशन के विद इन सेकंड इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव टू सेवन की अगर हम बात करें तो फिर इसमें अगर क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया तो हमारे पास फिर से तीन नंबर है और इन तीनों नंबर को यूज करके फोर एट फोर लाना है। तो आप कॉमन सेंस लगाएंगे, देखिए सर थ्री में वन इंक्रीज किया होगा तो सर फोर आ रहा है, सेवन में वन इंक्रीज किया है तो एट आ रहा है, थ्री में वन इंक्रीज किया है तो फोर आ रहा है। यानी सिंपल सा लॉजिक है, ये चेक कर लें आप कि ये लॉजिक आपने जो लगाया है सही है कि नहीं है। वैसे टू का आपने बोला वन इंक्रीज करेंगे तो बोले सर थ्री आएगा, एट में वन इंक्रीज करेंगे तो सर नाइन आएगा। तो ऐसा सेम प्रोसेस से इसमें वन इंक्रीज करेंगे तो एट आएगा। तो डायरेक्ट आप आंसर चेक करें तो आप बोलेंगे सर सिक्स में वन इंक्रीज करेंगे तो सेवन आएगा। ऑप्शन में देखूंगा तुरंत तो सिर्फ दो ऑप्शन तीन ऑप्शन में मेरे पास सेवन है। फिर इन तीनों ऑप्शन को मैं अगर जस्टिफाई करूंगा तो मेरे को लास्ट बीच में सब में सिक्स है, इसमें फाइव है। तो आप देखेंगे सर लास्ट वाले ऑप्शन को चेक करने के लिए मैं क्या करता हूँ, फोर में जब वन इंक्रीज कर देता हूँ तो फाइव आएगा, तो लास्ट में फाइव आना चाहिए। एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें लास्ट में फाइव है, तो आप डायरेक्ट बोल देंगे सर ये आ जाएगा seven six five is your answer one increase करने पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन।
Next question seven, same question आ गया। आप बोलेंगे सर वही हमारे पास तीन नंबर है और उनको यूज करके हमें ये नंबर बनाने हैं, तो देखते हैं क्या लॉजिक लग रहा होगा। तो लॉजिक देखने के लिए आप देखते हो कि सर यहाँ पर नाइन है तो यहाँ पर भी नाइन है, यहाँ सेवन है, यहाँ भी सेवन है, यहाँ एट होगा तो पक्का ऑप्शन में एट आएगा, तो ऑप्शन में एट आएंगे तो सर ये दो ऑप्शन तो हमारे क्या हो गए, कैंसिल हो गए। इन दोनों ऑप्शन में लास्ट में से वन एंड फोर्थ में से हमें एक आंसर चूज करना होगा। फिर लॉजिक पकड़ते हैं कि सर नाइन है तो एज इट इज नाइन है, इन सिक्स और टू को यूज करके ट्वेल्व बनाना है तो इसका मतलब शायद इसने सिक्स और टू को मल्टीप्लाई किया होगा। ऐसे सेवन है तो सेवन है, एट और थ्री को यूज करके ट्वेंटी फोर बनाना है, इट मीन्स पक्का इसने एट और थ्री को मल्टीप्लाई करके क्या बनाया होगा, ट्वेंटी फोर। सेम कॉन्सेप्ट पे हम ये कह सकते हैं कि जब नाइन सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो आएगा सिक्सटी थ्री, तो हमारे पास ऑप्शन बचता है option first, option first is your answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर एट, एल पी टी एक सीरीज है, लेटर सीरीज है, और हम जानते हैं कि लेटर सीरीज को अगर आपको सॉल्व करना हो तो आपको इनको नंबरिंग कर दो। अगर आप इसको जल्दी करना चाहते हैं तो आप इसको नंबरिंग कर दें। आप जानते हैं कि एल का नंबर होता है ट्वेल्व है, पी का नंबर होता है सिक्सटीन, टी का नंबर होता है ट्वेंटी। तो आप बोलेंगे सीरीज में अब आप देख रहे हो कि सर यहाँ पर फोर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे भी फोर इंक्रीज हो रहा है, तो डेफिनेटली इसमें भी फोर इंक्रीज होना चाहिए। और जब इसमें फोर इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे आएगा ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर पे जो नंबर आता है, अब लेटर आता है, वो है हमारा एक्स, यानी थर्ड ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मजा आ रहा होगा क्योंकि मुझे नहीं लगता इनमें से किसी भी क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने पड़ रहे होंगे, हल्का सा कॉन्सेप्ट आपको यूज करना था और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखिए एक और सीरीज आ गई है लेटर सीरीज, इस सीरीज के अंदर भी आपके पास सॉल्व करना है तो मैं देखता हूं कि सर पहले नंबरिंग कर देता हूं। बी का नंबर टू होता है, डी का नंबर फोर होता है और एफ का नंबर सिक्स होता है। मैंने ओनली सिर्फ इस फर्स्ट लेटर को नंबरिंग की है। देखो ये एक तरीका है क्वेश्चन को सॉल्व करने का, मतलब आपको एक साथ पूरे क्वेश्चन पे जंप नहीं करना है, आप इजीली जंप करें, शॉर्ट तरीके से चलते जाएं, आपको क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। आपको ऐसा नहीं है कि पूरे क्वेश्चन को एक साथ सोल्व करने बैठो और फिर लास्ट में ऑप्शन देखो। जैसे ही मैंने फर्स्ट लेटर को सीरीज को ऑब्जर्व किया तो मुझे लगा टू फोर सिक्स, तो मुझे यहाँ पे आइडिया मिल गया कि सर यहाँ पे टू इंक्रीज हो रहा है, इसमें भी टू इंक्रीज हो रहा है, तो यहाँ पे भी डेफिनेटली टू इंक्रीज होगा और एट आना चाहिए। और एट पे नंबर को, एट नंबर पे कौन होता है लेटर, एच होता है। तो मैं अब ऑप्शन देखता हूँ तो बोला सर फर्स्ट ऑप्शन मेरा आंसर नहीं हो सकता, सेकंड ऑप्शन भी मेरा आंसर नहीं हो सकता, इन दोनों में से मेरा एक आंसर होगा। ये एग्जाम अप्रोच है। मैं स्टूडेंट्स को कहता हूं कि क्वेश्चन को करना मैटर नहीं करता, क्वेश्चन को एक लिमिटेड टाइम में करना मैटर होता है कि जब एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन दिया तो एग्जामिनर ने क्या सोच के आपको ये क्वेश्चन दिया होगा। अब आप देख रहे हो कि दोनों में एच आ रहा है तो इसका मतलब दोनों में एच होगा। फिर हम सेकंड लेटर देखते हैं तो इसमें भी पी है, इसमें भी पी है, मैं इसको चेक नहीं करूंगा। मैं देखूंगा अगर इन दोनों क्वेश्चन ऑप्शन में से मुझे एक ऑप्शन को जज करना होगा तो मुझे यहाँ पे डिफाइन करना होगा कि एस आएगा यू आएगा। तो मैं लास्ट वाली सीरीज पे देखता हूँ कि सर एक्स का होता है ट्वेंटी फोर, डब्ल्यू का होता है ट्वेंटी थ्री, वी का होता है ट्वेंटी टू, तो डेफिनेटली सर माइनस वन कर रहा है ये इसमें, तो यहाँ पर होना चाहिए ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन पे होता है मेरे पास यू, तो सर यहाँ पर ऑप्शन फोर मेरा क्या बन जाता है, आंसर बन जाता है। मजा आ रहा होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे।
क्वेश्चन नंबर टेन भी आपके पास अल्फाबेटिकल सीरीज के आगे कितने प्यारे क्वेश्चन आए हैं, इजी क्वेश्चन है। आप इन इन नंबर्स को मैं देखता हूं तो मैं बच्चों को बताता हूं कि अगर आप लोगों को मैंने जो ट्रिक्स बताई हैं अगर वो याद है तो आप इनको देखते ही समझ जाओगे कि क्या हो रहा है। सर कुछ नहीं हो रहा, ये इनके जस्ट अपोजिट्स को साथ ले रहा है। ए एक्स अपोजिट होते हैं, सी एक्स अपोजिट होता है, एफ यू अपोजिट होते हैं। यहाँ पर जो नंबर आएगा वो एक अपोजिट नंबर होगा, लेकिन ये भी हमें देखना होगा कि वो कौन सा होगा। तो इसके लिए हम पहले देख लेते हैं कि ए का नंबर फर्स्ट है, सी का नंबर थ्री है, एफ का नंबर सिक्स है। देखते हैं सीरीज क्या बन रही है। सर यहाँ पे टू इंक्रीज कर रहा है, यहाँ पे थ्री इंक्रीज कर रहा है, तो डेफिनेटली ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे क्या इंक्रीज करे फोर, तो फोर पे आता है टेन और टेन पे होता है मेरे पास जे। तो जे देखता हूँ कि कौन से ऑप्शन में फर्स्ट में जे आता है, तो बोला सर इसमें पी आ रहा है, क्यू आ रहा है, एच, तो जे सिर्फ एक ऑप्शन में बचता है। मैं डायरेक्ट बिना सेकंड जेड की सीरीज को बनाए हुए मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूँ ओनली ए सी एफ से। बात समझ में आ रही होगी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन भी हमारे पास कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन आया। कोडिंग डिकोडिंग से बहुत ही प्यारा क्वेश्चन आया, सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको नंबरिंग याद होनी चाहिए, अगर लेटर्स की नंबरिंग आपको याद है, लेटर्स का अरेंजमेंट आपको याद है, तो ये पेपर आप लोगों के लिए बहुत ईजी हुआ होगा। देखिए कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन आपको पता है कि ओ फिफ्टीन नंबर पे आता है, सेम प्रोसेस पे सन को इन्होंने 48 लिखा हुआ, तो शायद ऐसा हो सकता है कि एस का नंबर 19 था, ओ का नंबर 15 है और एन का नंबर 14 है। शायद इनको ऐड करने पर आपके पास कुछ बन जाए। जब आप इनको ऐड करते हैं तो आपके ऐड करने पर 48 बनता है। सिंपल सा लॉजिक आपको मिल गया। सेम प्रोसेस से आप चाहें तो वेरीफाई कर सकते हैं। पोस्ट के नंबर को भी ऐड कर लें। सर पी का होता है 16, ओ का होता है 15, एस का होता है 19 और टी का होता है 20। सर इनको ऐड करके देख लें, कंफर्म हो जाएगा कि लॉजिक आपने जो लगाया है इनको ऐड करने का वो सही जा रहा है कि नहीं जा रहा। जब इनको आप ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा सर यहाँ पे कितना आ रहा है 70, यानी लॉजिक बिल्कुल सही है। अब डायरेक्ट आपको अप्रोच लगानी है कि सर एस का हो गया 19, ओ का हो गया 15, यू का हो गया आपके पास 21, टी का हो गया 20 और एच का हो गया आपके पास 8। अब आपकी कैलकुलेशन है, अब किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं इनको। देखिए कैलकुलेशन करने के लिए मैं चाहता हूं कि आप लोग थोड़ा सा मेंटली यूज करें और छोटी-छोटी कैलकुलेशन को आप पेन कॉपी से ना करके दिमाग में यूज करने की कोशिश करें। जैसे मैं 19 को 20 में ऐड करता हूं तो बोले सर 21 और 9 हो जाएगा 30, 30 और 10 हो जाएगा मेरे पास 40, 40 और 20 हो जाएगा सर 60, 60 और 10 हो जाएगा 70, 70 और 13 हो जाएगा मेरे पास सर 83, तो 83 मेरा आंसर हो गया। सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको सिंपल इनको ऐड करना था, ऐड करोगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 आया हमारे पास, वही कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन आ गया जिसमें फ्रेंड आपको एक वर्ड दिया गया था और इस फ्रेंड को कोड डिकोड करके आपको दिखा गया है R F E I E D N, और सेम प्रोसेस पे आपको उसी लॉजिक से फादर को आपको कोड करना था।
तो आप ये देखते हैं कि सर फ्रेंड को जब हमने ऑब्जर्व किया तो जो लेटर इसमें यूज किए गए हैं वही लेटर यहाँ पे है, यानी पक्का ये जो क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग का है ये लेटर रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन हो गया। और लेटर रीअरेंजमेंट में हमें कुछ नहीं करना होता, सिर्फ ऑब्जर्व करना होता है कि कौन से लेटर की पोजिशन को कैसे चेंज कर रहा है। जब आप इस क्वेश्चन में आप देख रहे हैं तो सीधा सा समझ रहा है कि सर एफ आर को जस्ट अपोजिट कर दिया आर एफ, फिर आई ई को जस्ट अपोजिट कर दिया है ई आई, और एन डी को जस्ट अपोजिट कर दिया डी एन। इसका मतलब इसने दो दो पेयर्स को पकड़ा है और उनकी पोजीशन को रीअरेंजमेंट कर दिया है। सेम प्रोसेस पे जब हम इनको रीअरेंजमेंट करेंगे तो सर एफ ए का हो जाएगा ए एफ, और ए एफ पे मैं रुक जाऊंगा और एक बार ऑप्शन चेक करूंगा, बोले सर ये ऑप्शन रॉन्ग हो गया, ये ऑप्शन रॉन्ग हो गया, ए ई आ गया, ये ऑप्शन रॉन्ग हो गया। मैं आगे क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करूंगा और डायरेक्ट ऑप्शन वन पे क्या लगा दूंगा, मार्क लगा दूंगा। देखिए ये एग्जाम अप्रोच है, मैं आपको इस पेपर को एग्जाम अप्रोच पे सॉल्व करना बता रहा हूं और ये बता रहा हूं कि किस तरीके से आप एग्जाम में इस पेपर को जल्द से जल्द कर सकते थे। जो क्वेश्चंस आपके थोड़े से टिपिकल लग रहे हैं उनके लिए टाइम आप बचा सकते हो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। सिंपल सा क्वेश्चन है, आपके पास एक जॉइंट फैमिली है और उस जॉइंट फैमिली में एक मैन है, उसकी वाइफ होगी और उसके कुछ चार बच्चे हैं और उन चारों बच्चों की भी वाइफ है, चारों बच्चों की वाइफ है और उनकी वाइफ होने के बाद में उनके खुद के भी बच्चे हैं, यानी बड़ी लंबी चौड़ी फैमिली है, है ना। तो हमें काउंट करना है, हमें पूछा क्या है, उनके सबके तीन तीन बच्चे हैं, हमें बताना क्या है, the total number of male member हमें बताना है कि उस फैमिली में टोटल मेल कितने हैं। तो चलिए अब इसको वेन डायग्राम बना देते हैं, इसका इसका डायग्राम बनाकर हम चेक करते हैं तो देखते हैं क्या होता है। बोले हमने सर सबसे पहले मैन बना दिया, ये मैन हो गया, ये मैन की वाइफ हो गई और इस मैन के तीन बच्चे हो गए, हमने इन तीनों के तीन चार बच्चे, सॉरी फोर सन है तो हमने इनके फोर सन बना दिए। सर ये इनके फोर सन हो गए, ठीक है जी। मैं देखिए मेल को बना रहा हूं स्क्वायर से और फीमेल को बना रहा हूं सर्कल से, ठीक है, ये आप समझ रहे होंगे। इनकी वाइफ बना दी मैंने, ये लो साहब इनकी वाइफ हो गई, ये लो इनकी वाइफ कर देता है अपन। फिर इनके भी बच्चे हैं तो इनके तीन तीन बच्चे और हैं, तो आप बोलेंगे सर तीन बच्चे इनके हैं, फिर तीन बच्चे इनके भी होंगे और तीन बच्चे इनके भी होंगे और तीन बच्चे इनके भी होंगे। तो आपको इतना करने की जरूरत है ही नहीं, ये सिर्फ मैं एक्सप्लेन करने के लिए समझा रहा हूं। हम कॉमन सेंस लगा सकते हैं कि सर तीन उनके चार बच्चे हैं और चारों के तीन तीन बच्चे हैं, तो आप थ्री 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 तो आप बोलेंगे सर ट्वेल्व है तो यहाँ से हो गए हमारे पास, फोर यहाँ से हो गए और एक पिताजी खुद थे, तो जब आप इन सबको ऐड करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा सेवनटीन और ऑप्शन फर्स्ट में सिर्फ आपको आंसर मिल जाएगा सेवनटीन और आपका आंसर क्लियर हुआ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बेसिक मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है। आप लोगों को मैंने बताया भी होगा कि मेंटल एबिलिटी के टेस्ट में जब आप टेस्ट देते हो तो उसमें दो से चार क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो आपके बेसिक अर्थमेटिक पे होंगे, जिनको आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। देखिए क्या है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन में बताया what is the maximum length of a rod that can be placed inside a room. एक कोई रूम होगा और उस रूम की जो साइजेस हैं वो है 12 metre long, 4 metre wide and 3 metre high a room. यानी आपके पास लेंथ दी है 12 मीटर, उसकी विड्थ दी है आपके पास फोर मीटर और हाइट आपके पास दी है उसकी थ्री मीटर। एक रूम है और उस रूम के अंदर आपको एक रोड रखनी है, बट कंडीशन ये है कि उस रोड की लेंथ क्या होनी चाहिए, मैक्सिमम होनी चाहिए। तो my dear student, आप लोगों को पता होगा कि जब आप एक कमरे में रोड रखते हो तो उस रोड की मैक्सिमम लेंथ अगर आप लेना चाहो तो वो मैक्सिमम लेंथ जो होगी वो डायगनली आपको क्या करना होगा, पुट करना होगा, इस डायगनल से इस डायगनल या इस डायगनल से इस डायगनल। डायगनली आप पुट करोगे तो आपको मैक्सिमम लेंथ मिलेगी। यानी आपको ये बात समझ में आ गई कि अगर हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो हमें इस रूम का डायगनल निकालना होगा। रूम का मतलब आप कहें कि हमें निकालना होगा क्यूबॉइड का डायगनल, और क्यूबॉइड का डायगनल आप जानते हो कि क्यूबॉइड का डायगनल क्या होगा। बोले सर क्यूबॉइड का डायगनल होता है हमारे पास L square plus B square plus H square, और इसका क्या कर देंगे, whole under root. Simple question कर लेते हैं। सर 12 का स्क्वायर 144, 4 का स्क्वायर 16, 3 का स्क्वायर 9। जब इन सबको ऐड करके आप इसका अंडर रूट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। जब इनको आप ऐड करते हैं तो सर ऐड करने पर आता है 169, अंडर रूट किया तो मेरा आंसर आ गया कितना, 13। तो 13 is your answer. Simple mathematics का क्वेश्चन था, बट हाँ इस क्वेश्चन में ये कह सकता हूं कि जिस बच्चे को अगर क्यूबॉइड का डायगोनल का फॉर्मूला याद नहीं है तो उसके लिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। तो इतना तो आपको बेसिक पता ही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 हमारे पास है जो डायरेक्शन पे क्वेश्चन आया है। देखिए ये जो चैप्टर्स हैं इनमें एक एक क्वेश्चन तो बनता ही है और सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन ज्यादा इजी भी नहीं कह सकता, लेकिन ठीक है। क्वेश्चन अगर हम देखें तो एक पर्सन है जो वॉक कर रहा है 3 किलोमीटर ईस्ट की तरफ, उसके बाद में वो साउथ की तरफ चल रहा है, फिर अगेन वेस्ट की तरफ चल रहा है। हमसे क्वेश्चन में किया है कि वो स्टार्टिंग प्लेस से कितनी दूर है, how far is from the starting point. तो हम इसका डायग्राम बना लेते हैं और डायग्राम बनाकर अगर हम देखें तो अगर हम देख लेते हैं कि मैं पर्सन को यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, मैं कहीं से तो स्टार्ट करना ही पड़ेगा, और यहाँ से स्टार्ट करके उसको ईस्ट की तरफ चलेंगे तो आप जानते हो जो डायरेक्शन जब हम कभी बोर्ड पे बनाते हैं तो डायरेक्शन बनाने का एक फिक्स पैटर्न है। नॉर्थ हमेशा ऊपर होगा, जस्ट अपोजिट में साउथ, इधर ईस्ट होगा और इधर वेस्ट होगा। ये हमारा पैटर्न है जो फिक्स किया हुआ है। जब हम देखते हैं कि यहाँ से आपने ईस्ट की तरफ चलाया तो आप इसको ईस्ट की तरफ चला देते हैं, ये थ्री किलोमीटर ईस्ट की तरफ चल गया। फिर आप क्या करते हो, उसको साउथ की तरफ टर्न कर रहे हो और फोर किलोमीटर चला रहे हो, तो ये साउथ की तरफ आपने इसको फोर किलोमीटर चला दिया। अगेन वेस्ट की तरफ टर्न कर रहा है और सिक्स किलोमीटर चल रहा है। तो अब देखिए सिक्स किलोमीटर जब आप इसको वॉक करेंगे तो थोड़ा सा कॉमन सेंस आपको ये लगाना होगा कि सर ये डिस्टेंस जो आपने बनाई है ये थ्री किलोमीटर है, तो ये डिस्टेंस भी आपकी क्या होनी चाहिए, थ्री किलोमीटर होनी चाहिए, तभी तो थ्री और थ्री सिक्स बनेगा। ये फोर है तो मैं इसको भी फोर कह सकता हूं। मुझे पूछा है कि स्टार्टिंग पॉइंट से ये कितनी दूर पर आ गया है, तो आप बोलेंगे सर ये थ्री है, ये फोर है। आप लोगों को मैंने बार बार बताया है कि एग्जामिनर का सबसे फेवरेट ट्रिपलेट होता है थ्री फोर फाइव। जब ये किसी पाइथागोरस थ्योरम से जब आप इसको सॉल्व करते हो तो इन दोनों के स्क्वायर का सम इसके स्क्वायर के सम के इक्वल आता है। तो थ्री फोर फाइव का स्क्वायर करके जब आप ऐड करेंगे, क्योंकि ये 90 डिग्री है, तो आपके पास यहाँ पे फाइव का स्क्वायर आएगा, तो आपकी जो डिस्टेंस होगी वो होगी फाइव, और आप आंसर टू पे क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे। समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 आ गया है। वेन डायग्राम का क्वेश्चन इन्होंने नहीं दिया, लेकिन ये सिंपल सा क्वेश्चन बच्चों को गिफ्ट में दे दिया कि चलिए घबराओ मत, आप क्वेश्चन को पढ़ो और आंसर करो, कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन ने पूछा है scientist who are the painter but not musician. Scientist को बताना है, ये साइंटिस्ट का सर्कल है, साइंटिस्ट को बताना है हु आर द पेंटर, जो क्या होने चाहिए, पेंटर होने चाहिए बट म्यूजिशियन नहीं होने चाहिए, यानी ये वाला पार्ट मुझे नहीं लेना है, तो ओनली मेरे पास बचता है टू, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, टू इज योर आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सेम क्वेश्चन आया है यही कि हमें पेंटर्स बताने हैं जो ना तो साइंटिस्ट हो और ना ही म्यूजिशियन हो, तो ये पेंटर है और पेंटर का ये वाला पार्ट ना तो साइंटिस्ट में आ रहा है ना म्यूजिशियन में आ रहा है, तो आंसर हो जाएगा three, option three is your answer. Simple सा क्वेश्चन है, पढ़ते ही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 आपके पास बोल रहा है साइंटिस्ट बताने हैं जो पेंटर भी हैं और म्यूजिशियन भी हैं, यानी तीनों का कॉमन पार्ट बताना होगा, और कॉमन पार्ट जाता है मेरे ऑप्शन फोर पे, तो option four is your answer. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 19 आ गया आपके पास। क्वेश्चन नंबर 19 रैंकिंग ऑर्डर पे आया है, अल्फाबेटिकली हमें दिया हुआ है और इनको क्वेश्चन बोल रहा है कि इस अल्फाबेटिकल जो है इसको आप रिवर्स कर दें, जो आप एट से लिखते हैं ए बी सी डी और आप इसको जेड तक लिखेंगे तो इसको आप रिवर्स कर दें, और रिवर्स करने के बाद में आपको करना क्या है, then which letter would be the exactly in the middle question. मैं इसको ट्रिकी क्वेश्चन कर रहा हूँ। जब भी मैंने इस क्वेश्चन को पढ़ा तो थोड़ा दिमाग को मैं दिखाऊंगा कि ये कौन सी मजाक कर ली बच्चों के साथ। बच्चे इतने भी बेवकूफ नहीं होंगे जो इस क्वेश्चन को नहीं समझ पाए होंगे। क्वेश्चन बड़ा ट्रिकी है और इस क्वेश्चन को अगर एग्जाम में थोड़ा सा और मुश्किल बनाना चाहता, अगर मैं इन दो ऑप्शन की जगह पे एम और एन कर देता तो शायद ज्यादा ज्यादा मुश्किल हो जाता, तो बच्चा शायद इनमें कंफ्यूज हो जाता। अभी तो क्वेश्चन सिंपल है कि भाई हमें पता लग गया कि अगर आप बच्चा रिवर्स भी कर देगा, मान लो एक बार बच्चे ने रिवर्स कर दिया तो भी वो जेड पी और क्यू पे तो नहीं जाएगा, वो नन ऑफ दीज पे ही जाएगा। हाँ, अगर एम और एन ऑप्शन में होते तो थोड़ा सा क्वेश्चन बच्चे कंफ्यूज हो जाते और शायद वो एम और एन में से किसी को चूज करते, लेकिन एक्चुअल में लॉजिक इस क्वेश्चन का ये है कि आप जानते हो कि हमारे पास अल्फाबेट 26 होते हैं, 13 इधर 13 इधर, चाहे आप इनको रिवर्स कर दोगे तो भी 13 13 होंगे, बीच में तो कोई लेटर बचेगा ही नहीं हमारे पास। तो हमारे पास सिंपल सा आंसर होगा कि none of these sir, alphabetical order में बीच में कोई लेटर नहीं आता क्योंकि टोटल नंबर ऑफ लेटर हमारे पास कितने हैं, 26। समझ में आ गई होगी बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 20। If the first half of the given alphabet is reversed, then how many letters will be between J and R? J and R के बीच में हमें बताना है फर्स्ट हाफ। देखो फर्स्ट हाफ का मतलब 26 आपके पास लेटर्स हैं और 26 लेटर में से 13 13 को आपको हाफ हाफ का हो गया, ये फर्स्ट हाफ हो गया ए टू एम तक, और एन से लेकर जेड तक आपका क्या हो गया, सेकंड हाफ हो गया। अब आपको क्या करना है, फर्स्ट हाफ को रिवर्स करना है। तो फर्स्ट हाफ को रिवर्स करेंगे तो आप ये कहेंगे सर आगे तक जो चलेंगे वो तो हमारे चलेंगे N O P Q R S T ऐसे चलेंगे, लेकिन मुझे तो आर तक चाहिए तो मैंने इसको यहीं रोक दिया। फर्स्ट हाफ एम तक था, इसको रिवर्स कर दिया तो ए आ जाएगा, A B C D E F G G H I J, मुझे चाहिए कहां तक, जे तक चाहिए, तो मेरे पास ये जे मिल गया है। जे से मुझे आर तक के बिटवीन में लेटर्स काउंट करने हैं कि इनके बिटवीन में कितने लेटर हैं। देखिए बिटवीन का मतलब ये हुआ कि आपको इनको इंक्लूड नहीं करना है, जेड और आर को इंक्लूड नहीं करना है। इनके बिटवीन में नंबर होंगे तो आप बोलेंगे सर इनको काउंट कर लें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13। 13 is your answer. बोले सर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 13 हमारा आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन ने कहा है कि in the English alphabet A interchange position with B, similarly C interchange position with D. इसी तरीके से इसको आगे इंटरचेंज करते करते वाई इंटरचेंज हुआ है जेड से, तो आपको बताना है which of the following is the thirteenth letter from the left side. ये आपकी लेफ्ट साइड हो गई, यहां से थर्टींथ नंबर पे कौन सा लेटर आएगा इंटरचेंज करने के बाद। देखिए कॉमन सेंस अगर बच्चा लगाए तो आप जानते हो कि एम का नंबर 13 होता है और एम एन से पेयर बनाएगा, एम 13 पे होता है एक्चुअल में, लेकिन जब ये इंटरचेंज हुए होंगे तो इसकी जगह पे एन आ गया होगा और इसकी जगह पे एम आ गया होगा, तो अब 13 नंबर पे कौन चला गया होगा, अब 13 नंबर पे एन चला गया, तो ऑप्शन फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, मजा आ रहा है, चलो आगे जाते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पर। ये कैलेंडर का क्वेश्चन आ गया, सिंपल सा क्वेश्चन था। दिसंबर थर्ड दिसंबर से आप बात करेंगे, थर्ड जनवरी तक की बात कर रहे हैं और 2000 से 2001 की बात कर रहे हैं। 1 कोड यहाँ पे इंक्रीज होगा, 2 कोड वहां से इंक्रीज होगा, 2 और 3 आप बोलेंगे सर 3 हमारे पास आएगा, तो आंसर होगा वेडनेसडे। कोई बच्चे इसको फॉर्मूले से भी करते हैं, कोई डायरेक्ट इसको कोड से याद कर लेता है, तो डायरेक्ट आंसर हो जाएगा इसका 3 वेडनेसडे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर आता क्वेश्चन नंबर 23, 7 पोल है हमारे पास और उन पोल के बीच में डिस्टेंस बनाया गया है और उन पोल का जो डिस्टेंस है वो सक्सेसिवली डिक्रीज कर रहा है। ये वर्ड थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन के लिए कि जो उन पोल के बीच का जो डिस्टेंस है वो सक्सेसिवली डिक्रीज करना है और डिक्रीज कैसे कर रहा है, बाई 1 मीटर, एक एक मीटर कम करते जाना है उसको। ओके ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं। If the distance between the first two pole A and B is 10 meter, यानी क्वेश्चन ने आपको बोल दिया है कि ये पोल है A B C D E F, ठीक है, और जी, ये आपके पास पोल है। इन पोल के बीच का डिस्टेंस उसने डिक्रीज करता हुआ जा रहा है वो, और फर्स्ट के बीच में 10 का डिफरेंस है तो दूसरे में 9 का, 8 का, 7, 6 और 5 का। इन सबको हमें क्या करना है ऐड, क्योंकि क्वेश्चन में हमसे पूछा है ए टू जी के बीच का टोटल डिस्टेंस कितना है। ए टू जेड के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे तो आप बोलेंगे सर 10 और 5 15, नाइन और सिक्स फिफ्टीन, एट और सेवन फिफ्टीन और फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव is your answer. बिना पेन कॉपी के आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, थोड़ा सा अगर आप दिमाग इस्तेमाल करो तो। Question number twenty four, a man has nine hundred rupees और वो नाइन हंड्रेड रुपीज किस किस फॉर्म में है? टेन रुपीज के फॉर्म में है, ट्वेंटी रुपीज की फॉर्म में है, फिफ्टी रुपीज की फॉर्म में है और हंड्रेड रुपीज की फॉर्म में है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात जो क्वेश्चन ने कही है कि वो इक्वल डिमोनिटेशन में है, इक्वल क्वांटिटी में है। ऐसा नहीं है कि ये नोट अलग क्वांटिटी में है, तीनों नोट इक्वल क्वांटिटी में है। अगर इस क्वेश्चन को आप ऑप्शन से करें तो बड़ा इजी वे में आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। इस क्वेश्चन में आपको करना क्या है, कोई भी एक ऑप्शन उठाएं और बोले कि अगर इक्वल पार्ट में है तो टोटल नोट्स आपसे पूछा है कि टोटल नंबर ऑफ नोट्स कितने हैं, यानी जो भी नोट आएंगे वो इन फोर का मल्टीपल होगा। भाई जितने ये होंगे उतने ही ये होंगे, इन चारों की क्वांटिटी सेम होगी। तो अगर आप ऑप्शन फर्स्ट को चूज करें तो फाइव को आप फोर पार्ट में इक्वली डिवाइड कर ही नहीं सकते। फाइव अगर नोट अगर हम मानते हैं तो कम से कम फाइव नोट होने चाहिए, लेकिन टोटली फाइव बोल रहे हैं तो सर एक नोट एक्स्ट्रा आ गया, यानी ये ऑप्शन रॉन्ग हो गया। सेकंड ऑप्शन पे जाऊंगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को भी सर फोर पार्ट में नहीं डिवाइड कर सकता, रॉन्ग हो गया। थ्री पे जाऊंगा फिफ्टीन, सर फिफ्टीन को भी डिवाइड नहीं कर सकता, सिर्फ ट्वेंटी जो है जिसको मैं फाइव पार्ट फोर पार्ट में डिवाइड कर सकता हूं, तो मैं ये कह सकता हूं कि सर ईच जो नोट होंगे शायद वो फाइव फाइव हो सकते हैं। बात समझ रहे हैं? देखिए ये क्वेश्चन को करने का अप्रोच है। एग्जाम में अगर मान लो आप पढ़ के नहीं गए और आपने क्वेश्चन को पढ़ा और ऑप्शंस को आप देख रहे हैं, तो ऑप्शन भी आपकी बहुत हद तक मदद करता है जब आप क्वेश्चन सोल्व करते हैं। ठीक है कि कई बार आपको क्वेश्चन पता नहीं है और फिर भी आप क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं, यही एक स्टूडेंट का टैलेंट होता है। बाकी बेसिक से अगर इसको करना चाहें तो आपको इसको सॉल्व करना होगा। बोले सर टेन रुपीज का नोट है, ट्वेंटी रुपीज का नोट है, फिफ्टी रुपीज का नोट है, हंड्रेड रुपीज का नोट है और इनकी क्वांटिटी सेम है तो इनका जो रेशियो होगा वो वन रेशियो वन होगा। ये नंबर है नोट्स के, ठीक है। तो इनकी वैल्यू अगर मैं देखूं कि इनकी वैल्यू कितनी होगी, तो अगर वन नोट अगर आप टेन रुपीज का बोल रहे हैं तो टेन रुपीज का हो गया, प्लस ये ट्वेंटी रुपीज का हो गया, ये फिफ्टी रुपीज हो गए, ये हंड्रेड रुपीज हो गए। अगर आप वन वन अज्यूम करते हैं तो टोटल आपके पास अमाउंट होता है सर वन एटी रुपीज, जबकि क्वेश्चन आपको कहता है कि टोटल अमाउंट होना चाहिए नाइन हंड्रेड रुपीज। इसका मतलब आपने ये जो वन वन अज्यूम किया है इसकी जगह पे डाटा कुछ और होना चाहिए, क्योंकि जब ये वन वन करेंगे तब तो हमारे पास टोटल अमाउंट बन रहा है वन एटी, बनना चाहिए नाइनटीन नाइन हंड्रेड। तो इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे? बोले सर इसको मल्टीप्लाई करना होगा फाइव से नाइन हंड्रेड बनाने के लिए। तो इन जब इन सबको आप फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव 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 फाइव, यानी आप बोलेंगे आपके पास टोटल नोट कितने हो गए ट्वेंटी। इतना करने की जरूरत ही नहीं थी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 25 सिंपल सा क्वेश्चन है। मैं इस क्वेश्चन को देखते ही समझ रहा हूं कि यार सिंपल 3 इंक्रीज कर रहा है, यहाँ पे भी 3 इंक्रीज कर रहा है, यहाँ पे 3 इंक्रीज कर रहा है। चलो ठीक है, इधर का काम कंप्लीट हुआ। इधर सर 7 इंक्रीज कर रहा है, इधर 7 इंक्रीज कर रहा है, तो इधर भी 7 इंक्रीज करना चाहिए और शायद यहाँ पे 26 आना चाहिए। ऑप्शन देखता हूँ तो मेरे को बड़ी इजीली ऑप्शन 26 मिल जाता है। इसका लॉजिक और भी हो सकता है, मैं आपको सिंपल लॉजिक से क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 सेम क्वेश्चन आया। सिंपल सा देख रहे हैं कि इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 28, 28 में 2 ऐड करेंगे तो आपके पास 30 आ जाएगा। 8 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 40 और 40 में जब 3 ऐड करेंगे तो 43 आ जाएगा। सेम प्रोसेस से जब 9 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे 54 और 54 में 4 ऐड करेंगे तो 58 इज योर आंसर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 27, ये क्वेश्चन मैं इस पूरे पेपर में ये कह सकता हूँ कि थोड़ा बहुत अच्छा हो सकता है, ज्यादा अच्छा तो नहीं कहूंगा, हाँ ठीक है, थोड़ा सा क्वेश्चन में है कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में बच्चा शायद नहीं कर पाए। और इसमें जो कंफ्यूजिंग पार्ट है मेरे अकॉर्डिंग ये स्क्वायर नंबर है, इनमें लॉजिक आप अलग-अलग तरीके लॉजिक लगा सकते हो, आपके लॉजिक बहुत सारे लग सकते हैं। सिंपल लॉजिक की बात करूं तो सिंपल लॉजिक ये है कि इन दोनों नंबर्स को ऐड करके क्या करना है, 2 से डिवाइड करना है। जब इन दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे तो आप बोलेंगे सर 42, 42 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 21। सेम जब इन दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे आप, और तो ऐड करने पर आपके पास जो भी आएगा उसमें आप 2 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा 27। इन दोनों नंबर्स को ऐड करते हैं और 2 से डिवाइड करते हैं तो बोले सर इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा 6 और 6 को 12 है, 9 और ये हो गया 102, 102 में जब 2 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा 51। Option first is your answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन बहुत आसान है। देखिए अब आ गया है हमारे पास ब्लड रिलेशन का फिर से क्वेश्चन आ गया है। एक फेम हमारे पास क्रिकेट टीम है और वो क्रिकेट टीम में हमारे पास 6 चिल्ड्रन है और वो खेल रहे हैं और उन चिल्ड्रंस का जो नाम है P Q R S T U है और इन चिल्ड्रंस के नाम में हमें रिलेशन बताया गया है पी और टी के बीच में कि पी टी का ब्रदर है यू और टी के बीच में। तो हम इसको ट्री मेथड से सोल्व करेंगे तो ये क्वेश्चन बड़ा इजीली हमारे पास सोल्व हो जाएगा। तो अगर ट्री मेथड मैं अगर बनाऊं तो यहाँ से बोल रहा है क्वेश्चन कि पी टी का ब्रदर है, तो ऑब्वियसली बात है ये किसी के बेटे हैं और तभी ये आपस में क्या हुए होंगे, भाई हुए होंगे। तो ये पी हो गया और ये टी हो गया। ब्रदर को, मेल को मैं स्क्वायर से डिनोट करूंगा और सर्कल से मैं डिनोट करूंगा फीमेल को, तो आपको इस बात को समझ में आ जाएगी, ठीक है। ये वाली लाइन मेरे को समझ में आ गई कि P and T are brothers. फिर आगे आता है next, U is the sister of T. U is the sister of T, it means U इसकी बेटी होगी, तो U is the sister of T बन गई। आगे बढ़ते हैं, R is the only son of P's uncle. P's uncle कौन है भाई? बोले सर ये पी है, ये पी के फादर हैं, तो फादर के जो ब्रदर होंगे वो बनेंगे पीज अंकल, तो ये अंकल बनेंगे किसके, पी के, ठीक है। आर कौन है? आर है पीज अंकल का सन, तो ये ओनली सन हो गया आर, ठीक है जी। बात यहां तक कंप्लीट। फिर आगे बढ़ते हैं, Q and S are the daughter of brother of R's father.
आर्स फादर्स ब्रदर, और इसकी कौन है, इसकी है डॉटर। कौन है इसकी डॉटर? बोले सर इसकी डॉटर है हमारे पास क्यू, फीमेल है, तो मैं सर्कल बनाऊंगा। बोले सर क्यू, और ये है मेरे पास एस। ये मेरे पास ट्री बन गया है। ये चार बच्चे एक के हैं और एक बच्चा ये अंकल का हो गया। अब हम क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है how is R related to U, R related to U. Sir ये कजिन वाला रिलेशन दिख रहा है, बोला R related to U is cousin. Next question पे देखेंगे तो how many male players are there, male players are there, तो आप लेंगे सर वन टू थ्री फोर फाइव। बच्चे कंफ्यूज कर जाएंगे सर फाइव और ऑप्शन फोर पे लगाएंगे तो उनका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन ने जो ट्रिकी वर्ड यूज किया है वो वर्ड है प्लेयर। हम उनके फादर और अंकल के बारे में नहीं जानते कि वो प्लेयर हैं। प्लेयर हमारे पास ओनली सिक्स ही हैं और इन सिक्स प्लेयर में तीन मेल है और तीन फीमेल है, तो हमारा आंसर होना चाहिए कि the answer should be three, तो two is your option is answer. ठीक है, कितने मेल प्लेयर होंगे, थ्री मेल प्लेयर होंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how is S related to P. S related to P simple सा लग रहा है, सिस्टर है, बोला sir sister is second option is your answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Question number thirty one, the sum of the digit of two digit number is fifteen. कोई दो डिजिट नंबर है उसका सम फिफ्टीन है और उस नंबर में अगर नाइन सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए तो वो नंबर क्या कर लेता है, अपने प्लेस को इंटरचेंज कर देता है। यानी अगर आप बोलेंगे ट्वेंटी थ्री है तो वो थर्टी टू हो जाता है, इंटरचेंज हो जाते हैं उसके डिजिट। ठीक है, जब वो उनको इंटरचेंज कर लेता है तो आपको बताना है कि बताइए वो नंबर कौन सा होगा जो ऑप्शन में गिवन है। देखिए ऐसे क्वेश्चंस को अगर आप ऑप्शन से करेंगे तो ये क्वेश्चन सेकंडों में आपके पास सॉल्व हो जाएंगे। बाई ऑप्शन आप इन क्वेश्चन को सॉल्व करें। क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि उन दोनों नंबर्स का डिजिट जो है वो सम करेंगे तो फिफ्टीन आएगा। तो मैं सम करता हूं, बोले sir fifteen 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 fifteen. Sir first option जो स्टेटमेंट है उससे मुझे साफ साफ लग रहा है कि सब में फिफ्टीन आ रहा है, मैं ऑप्शंस को एलिमिनेट नहीं कर पा रहा, कोई बात नहीं। नेक्स्ट स्टेटमेंट को आप रीड करेंगे कि जब आप उस नंबर में से नाइन आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो नंबर इंटरचेंज हो जाएगा। जब आप इसमें से नाइन माइनस करेंगे तो सर ये तो सिक्सटी होगा, सर ये इंटरचेंज नहीं हो रहा, यानी ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं है तो ये भी आंसर नहीं होगा। अब हमारे पास ये दो ऑप्शंस हैं, इन दो ऑप्शन में से बोलेंगे सर एटी सेवन में से जब मैं नाइन माइनस करूंगा तो एटी सेवन माइनस नाइन करूंगा तो आप जानते हैं सर सेवेंटी एट आएगा, तो option three is your answer. ठीक है, चलिए मजा आ रहा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, एक क्यूब है हमारे पास मेटल का और उसकी कोर की लेंथ आपको दी हुई है थ्री सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर और फोर सेंटीमीटर, तीन क्यूब है आपके पास। ठीक है, उनको मेल्ट किया गया है, मेल्ट करने के बाद में एक नया क्यूब बनाया गया है।
और हमें पूछा है कि जो नया क्यूब आपने बताया है उसकी कोर लेंथ क्या होगी, ये आपको बताना है। तो देखिए मैं इस क्वेश्चन को बताते हुए बच्चों को ये बताता हूँ कि कभी भी जब आप कोई भी तरह का मेटल या कुछ भी यूज करते हो और आप उसकी शेप एंड साइज चेंज करते हो तो सब कुछ चेंज हो जाता है, उसका सरफेस एरिया चेंज हो जाता है, उसका टोटल एरिया चेंज हो जाता है, बट उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हो सकता। क्योंकि जैसे मान लो अगर एक मेरे पास मेटल था और इसी मेटल को खींचकर मैंने एक वायर बना दिया तो मटेरियल जो इसके अंदर था वही मटेरियल यहाँ पर है, मटेरियल चेंज नहीं हुआ। इसका सरफेस एरिया चेंज हो सकता है, लेंथ चेंज हो सकती है, विड्थ चेंज हो सकती है, बट जो वॉल्यूम होगा दोनों का वॉल्यूम क्या होना चाहिए, सेम होगा। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई होगा कि मेरे पास तीन क्यूब हैं और इन तीनों क्यूबों को मेल्ट किया गया है, तो मैं देखूंगा कि फर्स्ट क्यूब का अगर वॉल्यूम देखूं तो थ्री का क्यूब आप बोलेंगे सर ट्वेंटी सेवन होगा, क्योंकि आप जानते हैं क्यूब का जो वॉल्यूम होगा वो साइड क्यूब होता है, साइड का क्या होता है, क्यूब होता है, जो भी उसकी साइड है उसका क्या करना है हमें, क्यूब करना है। तो थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, फाइव का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव और फोर का क्यूब आप बोलेंगे सर सिक्सटी फोर। इनको ऐड करेंगे, इनको ऐड करेंगे तो टू वन सिक्स, यानी जो नया क्यूब बनेगा उसका वॉल्यूम कितना होगा टू वन सिक्स, और उसकी वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो उसके साइड का क्यूब कितना होना चाहिए टू वन सिक्स। तो उस न्यू क्यूब की साइड क्या होगी, जब क्यूब इधर जाएंगे तो हो जाएगा क्यूब रूट, तो आपको बोलेंगे सर ये किसका क्यूब रूट होता है, सिक्स का, तो your answer will be six. Simple question. Next question पे बढ़ता हूँ, क्वेश्चन नंबर thirty three. Question number thirty three clock का क्वेश्चन है। मैंने पहले कहा था कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं एग्जाम में जो डायरेक्ट फॉर्मूला पे आते हैं और अगर आपको वो फॉर्मूला याद है तो आप डायरेक्ट उस क्वेश्चन को कर सकते हो। अगर हम देखें कि क्लॉक में अगर एंगल की बात करें तो एंगल के लिए हम एक सिंपल सा फॉर्मूला यूज करते हैं कि सर सिक्सटी एच डिफरेंस इलेवन एम। देखिए ये डिफरेंस मैंने यहाँ पे इसलिए लिया है क्योंकि जब आप इसमें कैलकुलेशन करते हैं तो कई बार ऐसा हो जाता है कि ये वाला पार्ट बड़ा आ जाता है, ये वाला पार्ट छोटा आ जाता है, तो आपका आंसर नेगेटिव में आता है, जबकि एक्चुअल में ये होता है कि क्लॉक में नेगेटिव में एंगल बनेगा नहीं। तो डिफरेंस में का मतलब ये होता है कि आपको बिगर में से स्मॉलर माइनस करना होता है, बिगर में से क्या करना है, स्मॉलर माइनस करना है, यही मतलब है डिफरेंस का, और कोई डिफरेंस नहीं है। तो आप बोलेंगे सर इसको फॉर्मूले में अगर पुट करें तो सिक्सटी एच की जगह पे मेरे पास फोर है तो इंटू फोर, डिफरेंस की जगह मैं माइनस लिख लेता हूँ, ट्वेंटी, ट्वेंटी का मतलब eleven into twenty divide by two, sixty को जब आप फोर से मल्टीप्लाई करेंगे सर टू फोर्टी, माइनस करेंगे टू ट्वेंटी, डिवाइड बाई टू करेंगे तो आप बोलेंगे सर यहाँ आज बचा two twenty, twenty divide by two, answer आया ten degree, ten degree is your answer. Option में देखते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन में ही आपको मिल जाता है टेन डिग्री। ठीक है, next question, question number thirty four. देखो सिंपल सा क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन था और क्लासिफिकेशन के इन क्वेश्चंस में आपका जनरल अवेयरनेस बहुत मैटर करता है। आपका जनरल साइंस, जनरल अवेयरनेस कैसा है, उन क्वेश्चन के बेसिस पे आप इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हो। अंडमान निकोबार की अगर हम बात करें तो अंडमान निकोबार की जो कैपिटल है वो पोर्ट ब्लेयर है, तो उसी सेम कॉन्सेप्ट पे आपको बताना होगा कि लक्षद्वीप की इनमें से राजधानी कौन सी होगी। तो अगर आपको याद है कि सर कवराती होती है तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड।
Option question number thirty five, same question आ गया, आइसलैंड का ग्रीनलैंड से क्या रिलेशन है? हम जानते हैं ग्रीनलैंड एक आइसलैंड होता है, तो ओशियन का क्या रिलेशन होगा इन चार ऑप्शन में से? तो हम ये कह सकते हैं कि सर जैसे आइसलैंड आपकी बात करें तो ग्रीनलैंड एक आइसलैंड होता है, तो ओशियन कौन सा होगा? बोला सर अटलांटिक भी ऑप्शन है, पैसिफिक भी ऑप्शन है, अगर ये सभी ऑप्शन है तो इनमें से आप कौन से पे जाएं? तो अगर आप ऑप्शन इन दोनों में से अगर आप जाएंगे तो सेकंड ऑप्शन ज्यादा बेटर होगा। क्यों होगा? क्योंकि अगर हम बात करें कि सबसे बड़ा जो ग्रीन आइसलैंड है वो ग्रीनलैंड है, बिगर यानी लार्जेस्ट आइसलैंड कहें हम, वो है ग्रीनलैंड। उसी प्रकार से अगर ओशियन में अगर हम ये कहें कि सबसे बड़ा ओशियन कौन होगा तो वो होगा आपका पैसिफिक। तो सेकंड ऑप्शन इज आपका ज्यादा करेक्ट बनेगा और इस बेसिक पे आप सेकंड ऑप्शन पे जा सकते हैं। हाँ, एग्जाम में आपको कंफ्यूज कर सकता है फर्स्ट ऑप्शन सेकंड ऑप्शन में, लेकिन आपको ये आइडिया लगाना होगा कि अगर लार्जेस्ट है तो ग्रीनलैंड है तो ओशियन में लार्जेस्ट कौन होगा, पैसिफिक होगा। ओके, बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 36, कार का पेट्रोल से रिलेशन है, उसी प्रकार टेलीविजन का इलेक्ट्रिसिटी से रिलेशन है। Simple question. Question number 37 आपको बताया गया है, कोडिंग डिकोडिंग का फिर से क्वेश्चन आ गया, जेब्रा को कोड किया है 2652181, इसी कॉन्सेप्ट पे कोबरा को क्या कोड करेगा? तो नंबरिंग अगर जिस बच्चे को याद है तो वो डायरेक्टली क्वेश्चन को बिना पेन कॉपी यूज करे कर सकता है। वो अगर ध्यान से देखे कि हम ये देखें कि सर जेड का नंबर हो रहा है 26, ई का नंबर है 5, बी का नंबर है 2, आर का नंबर है 18 और ए का नंबर है 1, यानी सिंपल कुछ नहीं है, इसने जस्ट नंबरिंग कर दी है। तो उसी कॉन्सेप्ट पे अगर हम नंबरिंग करेंगे तो सर सी का नंबर होगा 3, 3 देखते हैं कौन से ऑप्शन में है। Sir first fourth option cancel हो गया, तीन ऑप्शन हमारे पास बचते हैं जिनमें 3 है स्टार्टिंग में। तो बोलेंगे सर अब मैं देखता हूँ सेकंड लेटर को चेंज करता हूँ, तो ओ का नंबर अगर मैं बात करूं तो ओ का नंबर आता है 15, तो बोला सर 15 इसमें नहीं है तो ये रॉन्ग हो गया। सर 15 यहाँ है, यहाँ पर 18 है, ये भी रॉन्ग हो गया। डायरेक्ट सेकंड ऑप्शन पे चला जाऊंगा मैं, बी और आर ए को कोड नहीं करूंगा। इसी को कहते हैं टाइम सेविंग। देखिए अगर आप टाइम सेव करके चलोगे तभी कुछ क्वेश्चंस ऐसे एग्जाम में होंगे जिन पे शायद आपको ज्यादा टाइम लगाना पड़ सकता हो, तो थोड़ा बहुत टाइम सेव आपको करते हुए चलना होगा, ठीक है, और एग्जाम में आप पेपर सोल्व कर लेंगे इजीली। फिर से हमारे पास एक क्वेश्चन आया जो रैंकिंग पे है, लेकिन लैंग्वेज का क्वेश्चन है, लैंग्वेज को ठीक से समझना होगा। 5 बॉयज हैं, उनका नाम है A B C D E और वो एक रेस में पार्ट कर रहे हैं, ठीक है। क्या करते हैं, हमें क्वेश्चन दिया है B finish the race before C, B जो है सी से पहले पहुंच गया, तो ये सी से पहले पहुंच गया, यहां पर पहले पहुंच गया, सी बाद में पहुंचा, ठीक है जी। But behind the A, A से ए के बाद में है, यानी बी से पहले कौन पहुंच गया होगा, ए पहुंच गया होगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। D finish the race before E, D जो है ई से पहले है but behind the C, C से बाद में है, तो ये डी सी के बाद में कर दिया और ई से पहले कर दिया। हमें क्वेश्चन में पूछा है कि उसने रेस कौन जीता है, तो रेस ए जीता है, सेकंड ऑप्शन ने रेस जीती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 39, If you wrote down the all number of 1 to 100 then how many times do you write 3? Simple questions बोलते हैं उनको, बेसिक अर्थमेटिक का क्वेश्चन है। आपको हल्का सा लॉजिक लगाना होगा कि जब आप 1 से लेकर 100 तक के नंबर्स को आप ड्रॉ करते हो तो आपके पास कितनी बार 9 आता है, 3 आता है। तो आप देख रहे हैं सर इस लाइन के अंदर अगर हम बात करेंगे तो एक बार 3 आया होगा, फिर 11 की लाइन में एक बार 13 पे आया होगा, फिर सर 21 की लाइन के अंदर एक बार 23 में आया होगा और एक बार 30 में आया होगा। आपको सिंपल आइडिया लगाना है बस, और कुछ ज्यादा काम नहीं है। 100 तक ही पूछा है, वन वन थाउजेंड तक नहीं पूछा कि आपको कॉन्सेप्ट लगाना होगा। आप सिंपल इसको ऐसे कर सकते हैं। 31 की लाइन की अगर हम बात करें तो सर 31, 32, 33, 34, 35, 36, 7, 8, 9 और 40। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग पार्ट ये हो सकता है कि बच्चों को ये लगे कि सर इसके अंदर 11 टाइम आया होगा। देखो काउंट करो, यहाँ पे देख रहे हो तो यहाँ से लेकर यहाँ तक एक बार नहीं आया तो 9 टाइम तो यहाँ पे आ गया, और यहाँ पर एक बार और आया तो 9 प्लस 1 करेंगे तो 10 टाइम ये हो गया। ठीक है, यहाँ पर देखेंगे सर हर एक लाइन में 41 की लाइन में 43 आएगा, 51 की लाइन में 53 आएगा, ऐसे 61 की लाइन में, 61 की लाइन की बात करूं, 61 की लाइन में करूंगा मतलब सर 63 में आएगा, 71 की बात करें तो सर 73 में आएगा। तो हर एक लाइन में एक बार आएगा, तो इन सबको ऐड करोगे तो 9, इन सब लाइन में हमारे पास 1 2 3 4 5 6 8 9 लाइन है, 9 लाइन में 9 टाइम आया। लेकिन सर इस वाली लाइन की अगर हम बात करें तो 2 बार आ गया 9, तो आप बोलेंगे सर 9 और एक 1 10 हो गया, तो 10 प्लस 10 को ऐड करेंगे तो टोटल कितनी बार आ गया, 20 टाइम आ गया। Simple question, option first is your answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 40 आ गया है, हमें बताना है कि इनमें से डिफरेंट नंबर कौन सा है, और डिफरेंट नंबर को इसको हम ओड वन आउट के क्वेश्चंस में रखते हैं। ओड वन आउट, और ओड वन आउट में हमें देखना ये होगा कि 3 नंबर में एक सेम लॉजिक लगा होगा, सिर्फ एक नंबर ऐसा होगा जिसमें वो लॉजिक नहीं लग रहा होगा। अगर उन नंबर्स को हम थोड़ा सा गौर से देखें तो 17 मुझे देखते ही लगता है ये प्राइम नंबर है, 47 ये भी एक प्राइम नंबर है, 37 ये भी प्राइम नंबर है, लेकिन 24 प्राइम नंबर नहीं है। तो 24 आपको लग रहा है कि ओड हो जाएगा क्योंकि ये तीनों प्राइम नंबर है, बट 24 एक प्राइम नंबर नहीं है, तो ये इनसे ओड हो गया। Second option is your answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41, क्वेश्चन नंबर 41 भी ओड वन आउट का है। 45, 99, 109, 126, 45 और 99 देखते ही मेरे दिमाग में घंटी बजती है कि शायद ये 9 से डिविजिबल है। ये क्या है, 9 से डिविजिबल है, ये भी 9 से डिविजिबल है, ये 9 से डिविजिबल नहीं है, ये भी 9 से डिविजिबल है। यानी तीन जो ऑप्शंस हैं हमारे पास वो 9 से डिविजिबल है, सिर्फ एक ऑप्शन है 109 जिसमें 9 से डिविजिबल नहीं है, तो थर्ड ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 42, 35, 45, 65, 49, यहाँ पे भी मैं देख रहा हूँ सर ये 5 से डिविजिबल दिख रहे हैं, ये भी 5 से डिविजिबल दिख रहा है सर, ये भी 5 से डिविजिबल दिख रहा है, सिर्फ एक ये नंबर नहीं है जो 5 से डिविजिबल नहीं है, तो आप ये कहेंगे कि सर 42 में आंसर हो जाएगा 4। ठीक है, चलिए क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर 43 पर। 43 में हमें पेयर दिया गया है और इस पेयर में हमें बताना है कि कौन सा पेयर ओड है। फर्स्ट क्वेश्चन था, इसके बाद में सेकंड क्वेश्चन आया जिसको मैं वेटेज दूंगा कि जिसमें थोड़ा सा दिमाग बच्चे को लगाना पड़ सकता है। ऑड वन आउट में जब बच्चा इसमें ढूंढ रहा होगा तो सबसे पहले उसने डिफरेंस चेक किया होगा, डिफरेंस उससे नहीं बन रहा होगा, फिर उसने इनको ऐड करके सम चेक किया होगा, सम भी नहीं बन रहा होगा, डिविजिबिलिटी चेक कर रहा होगा, डिविजिबिलिटी भी बन रही होगी, बच्चे को लॉजिक मिल नहीं रहा होगा। लेकिन अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं, अगर आप इनको 36 और 48 का अगर आप रेशियो लें तो आप बोलेंगे सर 36 और 48 का अगर आप रेशियो लें तो आप बोलेंगे सर 12 से अगर इसको कैंसिल करें तो 12 थ्री जा और 12 फोर जा, तो आप बोलेंगे 3 रेशियो 4 आएगा। यहाँ पर 28 और 32 का अगर आप रेशियो लें तो अगर इसको आप काटें, सॉल्व करें 4 से, तो ये आ गया 7 और ये आ गया 8। फिर 21 और 24 का रेशियो लें तो इसको 3 से कैंसिल करें 3 और ये आ गया 8। फिर 70 और 80 का रेशियो लें तो इनका रेशियो आता है 7 और 8। और आपको लॉजिक समझ में आ गया होगा कि सर इन तीनों का रेशियो 7 रेशियो 8 है, सिर्फ ऑप्शन फर्स्ट ऐसा है जिसका रेशियो 3 रेशियो 4 है, तो ऑप्शन फर्स्ट इसका हो जाएगा आपका आंसर। बात समझ में आ गई होगी। हमें रेशियो चेक करेंगे। अब ये हो सकता है कि एग्जाम में आप इतना सोच पाओ या नहीं पाओ, लेकिन इसी इन्हीं क्वेश्चंस के लिए तो हम थोड़ा सा टाइम बचाते हैं एग्जाम में कि अगर इन क्वेश्चंस में हमें एक लॉजिक से आंसर नहीं आए तो हम दूसरा लॉजिक अप्लाई करके क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 44 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 में भी 14 12 है, 28 6 और 36 और 4 ये नंबर दिए हैं। इनमें हमें बताना है कि ऑड कौन सा है। इन दो नंबर्स के बीच में आप रिलेशन देखेंगे। सबसे पहले आप डिफरेंस देखेंगे तो डिफरेंस से आपको कोई लॉजिक नहीं दिखेगा। फिर आप देखेंगे चलो इनका मल्टीप्लाई करके देखते हैं, तो जब इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो 14 को जब आप 12 से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा आपके पास 168, 28 को जब आप 6 से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आएगा 168, 36 को जब आप 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा 144, 42 को जब आप 4 से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आएगा 168। आपको समझ में आ गया होगा कि 36 को 4 से मल्टीप्लाई करने पर सिर्फ ये पेयर ऐसा है जिनका मल्टीप्लिकेशन करने पर 168 नहीं आता, बाकी तीनों में 168 आता है, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, ऑड वन हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45, 36 6, 42 4, 32 2। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन मुझे डिविजिबिलिटी का लग रहा है। डिविजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो सर 36 में 6 से डिवाइड होता है, 4 में 42 में 4 से डिवाइड नहीं होता, सर इसमें हो रहा है, सर इसमें भी हो रहा है, तो सिर्फ इसमें नहीं हो रहा। आप ये कह सकते हैं 42 4 ऑप्शन नंबर सेकंड इसमें ओड नंबर में आ जाएगा और इसको आप अलग कर देंगे।
क्वेश्चन नंबर 46, ये एक क्वेश्चन सिर्फ इस पूरे पेपर में ऐसा था जिसमें आपको टाइम कंज्यूम हो सकता है, क्योंकि ये आपका कैलकुलेशन का क्वेश्चन बन गया, आपको इसको कैलकुलेट करके बताना होगा कि कौन सा ऑप्शन आएगा। तो इस क्वेश्चन के लिए हम पहले बात करते हैं, क्योंकि सिंपल मैथमेटिक्स भी इसमें इन्वॉल्व कर दी है और रीजनिंग भी इसमें इन्वॉल्व कर दी है। तो क्या करें, क्वेश्चन ने कहा है कि x minus two is a factor of equation this, और आप जानते हैं अगर x minus two इसका एक फैक्टर है तो x is equal to two इसका क्या होगा, आप इसको जीरो कह सकते हो या इसका रूट कह सकते हो, ये इसका रूट होगा या जीरो होगा। अगर ये रूट और जीरो है, इट मीन्स जब x की जगह पे आप टू इसमें पुट करेंगे तो ये इस पूरी इक्वेशन को क्या करना चाहिए, बोले ये इस पूरी इक्वेशन को जीरो कर देना चाहिए। ठीक है, चलिए तो अब हम इस इक्वेशन को जीरो करते हैं। हमारे पास इक्वेशन थी थ्री एक्स स्क्वायर, मैं x, x sorry three x cube और एक्स क्यूब की जगह पे मैं टू पुट कर देता हूं, तो यहाँ बोलेंगे सर टू का क्यूब हो गया मेरे पास एट, एट को थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो ट्वेंटी फोर ए, सेवनटीन को जब आप फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो बोले ए सेवनटीन और टू का स्क्वायर फोर, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट प्लस ट्वेंटी एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी सिक्स बी और ट्वेल्व, और इक्वल टू लाना मुझे क्या है, जीरो इक्वल टू लाना। जीरो इक्वल टू लाने के लिए मुझे ए और बी की वैल्यू पुट करनी है। क्वेश्चन ने कहा है ए और बी की जगह पर आप ऑप्शन में से कौन से साइन पुट करेंगे। फर्स्ट वाला जो साइन होगा वो ए के लिए है, सेकंड वाला साइन जो है वो बी के लिए है। तो आप क्या करेंगे कि बोला अगर हम इसमें साइन पुट करके देखें तो फर्स्ट ऑप्शन तो मैं देखते ही कैंसिल कर दूंगा। क्यों कैंसिल कर दूंगा? क्योंकि सर अगर आप सभी वैल्यूज को देख रहे हैं तो सभी प्लस की है, और यहां भी अगर प्लस की वैल्यू होगी तो कभी भी सारी प्लस की वैल्यू होकर ऐड होकर जीरो तो नहीं बन सकता, यानी फर्स्ट वाला ऑप्शन तो कैंसिल हो गया। सेकंड वाले ऑप्शन में जब आप फर्स्ट सेकंड ऑप्शन में जब आप पुट करेंगे तो आप बोलेंगे sir twenty four plus sixty eight plus six fifty six plus minus twelve, तो बोलेंगे सर माइनस की इतनी छोटी वैल्यू और सारी प्लस की इतनी बड़ी वैल्यू, जीरो तो कभी नहीं आ सकता। सेम प्रोसेस पे जब आप थर्ड ऑप्शन भी रखेंगे तो ये भी नहीं होगा। जब आप इन दोनों को माइनस की फोर रखेंगे, दोनों को माइनस माइनस रखेंगे तो आपके पास आंसर आएगा twenty four minus sixty eight plus fifty six minus twelve है। ऑप्शन फोर की बात मैं कर रहा हूं, मैंने ए और बी की जगह पे माइनस माइनस पुट कर दिया है। आप बोलेंगे सर माइनस का सिक्सटी एट माइनस का ट्वेल्व, इन दोनों को ऐड करेंगे तो सर माइनस का एटी आएगा, इन दोनों को ऐड करेंगे तो प्लस का एटी आएगा, एटी माइनस एटी आप बोलेंगे ये जीरो बनाएगा तो फोर्थ हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको करनी पड़ सकती है क्योंकि इसमें आपके पास ऑप्शन जब आप पुट कर करके देखेंगे तो आपको तीनों ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे और फोर्थ ऑप्शन पे जाएंगे। इसीलिए मैं कहता हूं कि एग्जाम में जब ऑप्शन से आप क्वेश्चन कर रहे हो तो सबसे पहले आप फर्स्ट क्वेश्चन को ऑप्शन को अटेम्प्ट करें और फर्स्ट में अगर आंसर नहीं मिले तो डायरेक्ट फोर्थ पे चले जाएं, क्योंकि या तो क्वेश्चन बहुत इजी होगा या क्वेश्चन को लेंदी बनाने के लिए उसने आंसर कहाँ रखा होगा, फोर्थ ऑप्शन में रखा होगा। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 47, सिंपल से क्वेश्चन आ गया कोडिंग डिकोडिंग का।
एट्थ क्लास के हमारे बच्चे जो प्री फाउंडेशन में पढ़ते हैं वो इन क्वेश्चंस को करते हैं बड़े खुश होते हैं। सिंपल क्वेश्चन है, हमसे क्वेश्चन किया है कि किसी प्लेनेट पे या किस पे भी white is called blue, blue is called red, red is called yellow, yellow is called green. तो इसी कॉन्सेप्ट पे हमें बताना है कि ह्यूमन ब्लड का कलर कैसा होगा। इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए मैं बच्चों को ये कहता हूं कि जब इस तरह का क्वेश्चन आए तो डायरेक्ट सबसे पहले आप लास्ट वाली लाइन पढ़ लें। पूछा क्या है आपसे? आपसे पूछा है कलर ऑफ ह्यूमन ब्लड, और आप जानते हो ह्यूमन ब्लड का कलर कैसा होता है, रेड होता है। अब आप ये देखें कि आपके इसमें कोडिंग में रेड को क्या कोड किया है, बोला सर रेड को कोड किया है येलो, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, येलो येलो। तो ये आ गया आपका सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, ऑड वन आउट का क्वेश्चन आ गया। आपको चार ऑप्शंस दिए हैं, तीन ऑप्शन एक जैसे होंगे, एक अलग होगा। आप देख रहे हैं स्कर्वी, नाइट ब्लाइंडनेस, रेकेट, ये सारे विटामिन्स के होने वाले डिजीज हैं और ये इन्फ्लुएंजा विटामिन्स के लैक से नहीं होता। तो सेकंड ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 49, 49 भी सेम कौन सा क्वेश्चन है। रेटिना, पपिल, विजन और कोरोना, कॉर्निया, तो ये सब के सब आपके आई के पार्ट्स हैं, लेकिन इनकी वजह से जो आता है वो आता है आई के अंदर विजन, जिसके द्वारा आप देख सकते हो। तो थर्ड ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। Last and final question, easy सा question, paper, pen, pencil, stationery. Sir ये सब की सब चीजें हमारे पास कहाँ मिलती है? सर ये मिलती है हमें स्टेशनरी में। तो स्टेशनरी मेरा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई होगी, बहुत ही इजी पेपर था। आई होप आप सब लोगों ने बहुत अच्छे से किया होगा और बहुत सारे बच्चे हैं हमारे यहाँ जो 49 से 50 स्कोर कर रहे हैं। आप लोगों ने भी बहुत अच्छा स्कोर किया होगा क्योंकि पेपर एक्चुअल में 50 की स्कोर करने का था। ठीक है, थैंक यू, मिलते हैं फिर। जय CLC.